नेट अर्थशास्त्र जून 2014 के पेपर में एक क्वेश्चन आया कि मान लीजिए कि आपके पास सामने औसत लागत फलन दिया हुआ है। अब औसत लागत फलन दिए होने पे आपको ये बताना है कि उत्पादन के किस स्तर पर औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होगी। तो आज की क्लास में छोटे से वीडियो में हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे ताकि ऐसे क्वेश्चंस अगर आपके एग्जाम में आए तो वहाँ पे फिर आप कोई गलती ना कीजिए। क्वालिफाई होने के लिए एक एक क्वेश्चन और एक एक मार्क्स बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, तो ज़रूरी है कि इस तरह के क्वेश्चन पे आपकी पूरी की पूरी कमांड रहे ताकि एग्ज़ाम में आप कोई भी गलती ना करें। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और बस इसमें हम लोगों के सामने केवल हम लोगों के पास एक ही चीज़ दिया हुआ है, एवरेज कॉस्ट फंक्शन, औसत लागत फलन। इसी के आधार पे हमको बताना क्या है, हम लोगों को बताना है कि उत्पादन का एक ऐसा स्तर जिस पर कि औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होगी। अब चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं जो इसमें हम लोगों को दिया हुआ है average cost function. Average cost function दिया हुआ है A C equal to one upon three X square minus ten X plus nine. Average cost function ये दिया हुआ है। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले करना ये है, अब देखिए यहाँ पे इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये सोचिए कि आपको बताना है उत्पादन का एक ऐसा स्तर जिसपे कि औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होगी, यानी कि औसत लागत फलन और सीमांत लागत फलन दोनों को बराबर करके वहाँ से आपको x की वैल्यू निकाल देना है। तो अभी आपके पास केवल क्या है, एवरेज कॉस्ट, और आपको निकालना क्या है मुख्य रूप से सीमांत लागत यानी कि मार्जिनल कॉस्ट। मार्जिनल कॉस्ट निकालने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आपके पास होना चाहिए टोटल कॉस्ट फंक्शन। जब आपके पास टोटल कॉस्ट फंक्शन रहेगा तो वहाँ से मार्जिनल कॉस्ट फंक्शन निकाला जा सकता है। तो अभी आपको क्या करना है, अभी अपना ध्यान आपको केंद्रित करना है टोटल कॉस्ट फंक्शन कैसे निकले, टीसी कैसे निकले, ठीक है। तो चलिए टीसी निकालने के लिए हम लोग अब देखते हैं। अब क्योंकि जो किसी भी फर्म के लिए या जिसके लिए भी आप बोल सकते हो टीसी इक्वल टू होता है एवरेज कॉस्ट इनटू क्वांटिटी। अब यहाँ पे क्वांटिटी की जगह क्या प्रयोग किया जा रहा है, एक्स, तो इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। इसका एक और फार्मूला अभी आप लोगों ने ये चीज़ पढ़ा होगा कि किसी चीज़ का अगर एवरेज निकालना है तो उसमें से जो उसका टोटल है, टोटल में से डिवाइड कर दीजिए ये एक्चुअल में फार्मूला होता है। तो इस फार्मूले की सहायता से आपको यहाँ पे निकालना है टीसी, ठीक है। चलिए टीसी को निकालते हैं। टीसी के लिए क्या करना है आपको, जो एवरेज कॉस्ट दिया हुआ है यानी कि one upon three x square minus ten x plus nine, इस पूरे के पूरे को x से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये क्या हो जाएगा, one upon three x cube minus ten x square plus nine x. अब यहाँ से आपको टोटल कॉस्ट फंक्शन भी मिल चुका है। एवरेज कॉस्ट फंक्शन आपके पास पहले से था, टोटल कॉस्ट फंक्शन आपने अभी निकाला। अब अगला स्टेप आपको ये करना है, आपको निकालना है मार्जिनल कॉस्ट। मार्जिनल कॉस्ट निकालना है। मार्जिनल कॉस्ट निकालने के लिए फार्मूला होता है कि आपको टोटल कॉस्ट का फर्स्ट आर्डर डेरिवेशन करना है। इसमें क्या करना है आपको, जो टोटल कॉस्ट है उसका फर्स्ट आर्डर डेरिवेशन कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या प्राप्त हो जाएगा, मार्जिनल कॉस्ट प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए फर्स्ट आर्डर डेरिवेशन इसका किया जाए। निकालने के लिए देखिए एम सी अवकलन करेंगे टीसी का। टीसी की वैल्यू है one upon three x cube minus ten x square plus nine x, ठीक। ये वन अपान थ्री अपनी जगह रहेगा, ये जो x की पावर थ्री है तो ये थ्री आ जाता है इधर, ठीक है, और ये क्या हो जाएगा x square minus two power में जो है इधर आके मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा ट्वेंटी एक्स और ये प्लस में हो जाएगा नाइन, थ्री थ्री हो जाएंगे कैंसिल। तो अगले पेज में अब हम लोग एम सी की वैल्यू लिख लेते हैं। एम सी की वैल्यू कितनी निकली, एम सी की वैल्यू निकली x square minus twenty x plus nine. और ए सी की वैल्यू कितनी है, ए सी की वैल्यू पहले से दे रखा है one upon three x square minus ten x plus nine, ये पहले से दे रखा है। अब पहुंचते हैं क्वेश्चन पे। हम लोगों ने क्या किया, एसी की सहायता से टीसी को निकाला और टीसी की सहायता से एमसी को निकाला। अभी क्या करना है कि उत्पादन का वो स्तर बताना है जहाँ पे कि औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होगी। यानी क्या करना है हम लोगों को, AC equal to MC करना है और यहाँ से जो वैल्यू प्राप्त होगी वही हमारा आंसर होगा। तो एसी की वैल्यू चलिए पुट करते हैं स्टार्टिंग से, one upon three x square minus Ten x plus nine equal to x square minus twenty x plus nine. ये दोनों की वैल्यू हम लोगों ने रख दिया। उसके बाद ये इसको अपनी जगह रखेंगे minus ten x plus nine, ठीक है। अच्छा ये नाइन ये नाइन कैंसिल हो जाएंगे, चलिए इसको इधर लाते हैं। हाँ, minus ten x plus nine, ये वाला जो नाइन, अ, राइट साइड में है इसको लेफ्ट साइड में ला लिए हम लोग, ठीक है। और इधर क्या करेंगे फिर, ए, जो, अ, क्या कहते हैं ट्वेंटी एक्स माइनस में था ये इधर आ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी एक्स। और इस साइड में क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर अपनी जगह रहेगा, और ये जो one upon three x square यहाँ प्लस में है जब इधर जाएगा तो one upon three x square ये माइनस में हो जाएगा। यहाँ तक हो गया, ये नाइन नाइन कैंसिल हो गया। तो अगले स्टेप में क्या होगा, अगले स्टेप में होगा minus ten x plus twenty x equal to x square minus one upon three x square, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है। ये बीस में से दस जाएगा तो दस, यानी यहाँ पे टेन एक्स हो जाएगा, और इधर आप एक्स स्क्वायर अगर कॉमन ले लें तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one minus one upon three, ठीक है, और एक्स स्क्वायर कॉमन ले रखा है। फाइनली यहाँ पे क्या होगा, x square into two by three, और इस साइड में क्या है, टेन एक्स या दस एक्स। अगले स्टेप में चलते हैं हम लोग। टेन एक्स इधर है और इधर क्या है, x square into two by three. अभी यहाँ पे क्या किया जा सकता है एक और काम, अभी अगर देखा जाए तो जो ये टेन एक्स है, ठीक है, इक्वल टू एक्स स्क्वायर, अगर एक्स इंटू एक्स स्क्वायर से लिख दें और ये टू बाई थ्री अपनी जगह, तो एक्स एक्स कैंसिल हो गया। तो अभी इधर क्या बचता है, ten equal to x into two upon three. अब यहाँ से अगर एक्स की वैल्यू निकालें तो ये टेन इधर अपनी जगह रहेगा, ये टू बाई थ्री जो इधर है जब ये, अ, राइट साइड में जाएगा यानी इसका साइड चेंज करेंगे तो ये थ्री बाई टू हो जाएगा। तो इसके अकॉर्डिंग एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ten into three by two, two five means fifteen. यहाँ से एक्स की वैल्यू प्राप्त होती है पंद्रह।
अब ये जो क्वेश्चन आया उसमें आपके सामने चार विकल्प दिए हुए थे। ए था 18, बी ऑप्शन था 12, सी ऑप्शन था 15 और डी ऑप्शन था 21। तो इसका जो राइट आंसर होगा, राइट आंसर इसका क्या होगा, 15। अभी अभी हम लोगों ने इसको ज्ञात किया है। समरी कर देते हैं इस क्वेश्चन की। यहाँ पे आपको एक एवरेज कॉस्ट फंक्शन दिया हुआ था और आपको बता देना था उत्पादन का एक ऐसा स्तर जिसपे कि औसत लागत सीमांत लागत के बराबर होगी। तो इसमें आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि औसत लागत और सीमांत लागत, अब यहाँ पे आपको सीमांत लागत ज्ञात करना है और किसी भी तरह से औसत लागत से सीमांत लागत आप नहीं निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले क्या कीजिए, औसत लागत की सहायता से कुल लागत निकालिए, यानी कि टोटल कास्ट निकालिए, और फिर टोटल कास्ट की सहायता से आपको मार्जिनल कॉस्ट निकालना है। तो अभी जब आप मार्जिनल कॉस्ट का इक्वेशन या मार्जिनल कॉस्ट का फलन निकाल लेंगे, फिर आपको क्या करना है, एवरेज कास्ट और मार्जिनल कास्ट, ये जो दोनों फंक्शन आपने निकाले हैं इन दोनों को बराबर कर दीजिए, means S C equal to M C कर दीजिए और इसको फिर सॉल्व कर लीजिए और यहाँ से जो एक्स की वैल्यू प्राप्त होगी यही आपका राइट आंसर होगा। तो उम्मीद है कि अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा तो आप लोग इसे ज़रूर कर ले जाएंगे।